हलो स्टूडेंट्स, आज आपा गाल कार दे हैं अठ्वीं क्लास दे six chapter दी, जिस्दा नाम की है, हैं हैंकुन साहिब, याठ्रा हैंकुन साहिब, इस दे कभी हैं डाक्टर अमरजित कौर विरक। इना ने हैमकुंट सावधी पर संसा कारते होए एह चैप्टर लिखे हैं जिस विच ओनाने उस दी यात्रा दा ते उस दी इतिहास दा पूरे बरिक्की नाल वर्नन गिते हैं देखो कभी की कह रहे हैं अपां पढ़ देयां शिरी हमकुंट सावधी नातों सारे जानू हैं एह पार्त दे परसीद तीर्थ स्थाना विच्चों एक हैं एथे हर साल पार्ती ही नई लखांदी गिंती विच विदेशी सरदालू वी यात्रा करन लई ओन्दे हैं दस्या जान्द है कि इस स्थान उत्ते शिरी गुरू गोविंग सिंग जी ने पिछले जनम विच तपस्या कित्ती सी देखो एस गुर्द्वारे दा महान होंदा कारण की हैं कि एथे शिरी गुरू गोविंग सिंग जी ने पिछले जनम विच तपस्या कित्ती सी पांडवा ने वे इस स्थान ते तापकित्ता से गुरु गोविंग सिंग जीदी बाणी विच इस स्थान दे बारे लिख्या है देखो कि गुरु ग्राण सावदे विच गुरु गोविंग सिंग जीदी जड़ी बाणी है उना ने इस जगादा वर्नन कार्दे होए की पंक्तियां लिखी हैं ओ देखो अब मैं अपनी कथा बखानो तब साधन नह बिदमोही आनो हैमकुंट परवत है जहां सबत सीगर सोबत है तहां सपत्र सीगर तै नाम कहावा पंडरा जै जोग कुमावा मतलब की उना ने खुद ने भी पिछले जनम वीच एत्थी किया तबस्या किती ही सी नाल ही पांडवादे इस स्थान दे बारिच्वी उना ने गुरुगरन साव देवीच पंक्तियां देवीच दस्या होया है देखो शुरू तो एहीं पंक्तियां देखो अब मैं अपनी कथा बखानो तैसा दंजे बिद्मोह आनो हैमकुंट परवत है जहां सब्त सीगर सोबत है तहां सब्त सीगर तै नाम कहामा पंड राज जह जोग कमामा तहां हम अदक तपस्या सादी महा काल का अरादी अगे हैं इह स्थान उत्ते हैमकुंट है मतलब कि एह जड़ा हैमकुंट है एक इत्थी है उत्तराखंट दे तरफ ते होगा हैम दा अर्थ हुंद है बरफ अ ते कुंट दा अर्थ हुंद है सोरोवर हुन हेम कुंट दा अर्थ की हुंद है, हेम दा अर्थ हुंद है बरफ, ते कुंट दा अर्थ हुंद है सुरोवर, बरफ दा सुरोवर इह स्थान समुंदरी तालतों लगबाग 15,000 फुट उच्चा है, कि थो समुंदरी तालतों किने लगबाग 15,000 फुट उच्चा है इस स्थान लई इत्थे सारा साल बर्फ जम्मी रेंदी है इसलिए कि उन्दे उत्थे बर्फ जम्मी रेंदी है ठंडदा मोहोल है इत्थो सहीत सरोवर विच पानी दे नाल नाल बर्फ भी तार्दी दिखाई दिन्दी है इसले इसनों हैमकुंट जां बर्फदा सुरोवर केहा जानदा है अगे देखो आजगालिस स्थान उत्ते बड़ा सोणा गुर्दवारा बढ़िया होया है बहुत उंचाई उत्ते होन करके इत्ते उक्सीजन दी काट होंदी है कोई भी आम व्यक्ती बहुत देर लई एथे नहीं रह सगदा फिर भी अनेका यात्री शर्दा करके एथे पुझदेहन अते आले दुआले दे कुदरती नजार्यां दा अनंदमान देहन हैमकुंट ताकदी यात्रा बहुत कठीन है पावेहन सडका बन जान करके बहुता सफर बसां ट्रकाते कारां आदी उत्ते हो जानदा है फिर भी बहुत सारा रस्ता अजिया है जो पहाड़ियां विचों केवल पैदल जा कोड़ियां तो हीले तै किता जानदा है इस एहे रस्ता बड़ा बिखड़ा है मतलब की उपड़ खाबर तरीकेदा अते सिद्धी चड़ाई वाला है हेमकुंड सेव जानवाली यात्री अपना सफर इकतरानाल उत्तर परदेश दे बरसीद शहर रिशी केश्तों शुरू कर दे हैं देखो हुन इनना दी ओस थादी जड़ा भी इत्यास है गया ओता अपनू बतलाग ही चुक्या है ते ओधोंदा जड़ा वात्तवरन है ओवी कवी सानू दास चुक्या है ते हुन यात्रा कित्थो शुरू कित्ति आंदी हैहिए सब तो पहला रिशी केश्तों कित्तो रिशी केश्तों कित्ति आंदी Holzी है रिशी केश वी खे एक बहुत वड़ा ते सुन्दर गुर्द्वारा बनेया होया है मेदानी इलाक्यां तो अर्ण वाले लगबग सारे ही यात्री अपना पहला पड़ा इत्थे कर दे हैं वदलब के जेडी वी जगह तो आपा चाल मालो आपा पेली बंगा तो चल ले हैं तो रातनाई सफर करन तो बाद आपनी स्वेर कित्थी है रिशी केश दे वीच आपा अपना अगला की ये पड़ा चालू करते हैं सबतो पहला कित्थे वी यात्रा कर लई अगर हैमकुंड साव दी यात्रा करते हैं ता आपा रिशी केश दे विछ ही पहला पुझ दे हां ओथे वी बहुत सोना ते बहुत वड़ा गुर्द्वारा बढ़ेया है अगे देखो इत्थे आम तोरते यात्री अपनी यात्रा स्व करें तो ओं एक इत्थों दी यात्रा कर दे हैं हैमकुंड सब्दी यात्रा स्व्डू कर दे हैं क्योंकि एक तों द्थे जिन्नावी अगला रस्ता पहारी इलाके दे रिशी केश तो अगला पड़ा शिरी नगर होंद है रिशी केश तो बाद केड़ा होंद है अगला पड़ा केड़ा है शिरी नगर होन पड़ा होंद है कि जिवें आपा लगादार किते जाने है ता एक थांतों दूजे थांते जाके आपा विश्राम कारते हैं जिते रुक द है उनुप बड़ा आख्या यंद है रिशी केश तो शिरी नगर ताक 180 किलोमीटर दा सफ़र बड़ा कठीन है हों देखो रिशी केश तो शिरी नगर ताक दा जड़ा सफर हुंद है ओ किन्ने किलोमीटर है 108 इक पासे डूंगिया खुंडा है ते किते किते नाल नदी वागदी दिस्धी है दूसरे पासे उचे उचे पहाड दिखाई दिन दे है बतलब कि उथो दा जड़ा रास्ता है शिरी नगर दा रास्ता हुंद है एक पासे था पहुत वड़े वड़े पहाड होंगे ते झो खुड्दावाला वय वेग देर दागे हैं पर जोड़ों पहाड़ाभाल नजर मारे दां अन्हायावल परे नजार सारा डार दूर कर दिनदे हैं। आगल सही है कि जबू अपा जड़े बहुत डूंगियां डूंगियां खाईयां वन्नी वेख देयां, खुड़ां वन्नी वेख देयां तो सानू एक पल लागधाया, लेकिन जड़ो ऊथोग्धा कुड्रती नजारआ, पहाडाइनू, हरे आलीनू वेख देयां साथा जड़ देखो केड़ी केम्प लगे हो यह अन्गेंप से गया थे गड़वाल युनिवस्टी किया जानता है कि सुमेर परवत्नु जानते होए श्री गुरु नानक देव जी अथे रूके सन। होटला भी बाण गए हान मैदानी इलाक्यां वीचो अतीरी गर्मी जागदे गए यात्री इत्या के कुछ ठंड दा सुख मानदे हान। शरी नगर रात रहे के अगले दिन स्वेरे गोविंद काट लई यात्रा अरम्ब हुंदी है। शरी नगर तो कित्थे पॉंच जाना है गोविंद काट काट न्यात्रा अरम्ब हुंदी है। सारा रस्ता चडाई वाला है आले दुवाले पहाडां दा सिलसिला लगातार नाल चालदा है हेठा डूंगियां खुंडा विच नदीदा पानी अते बड़े तेज वेग विच वहर्या हुंदा है गोविंद काट तो बाई किलोमीटर पहला रस्ते विच प्रसिद्ध स्थान जोशी मठ होंदा है ओँ देखो गोविंद काट जीदों अपा जारे हुने तो बाई किलोमीटर तो पहला रस्ते विच प्रसिद्ध स्थान है किन्ना ता परसिद्ध तीर्थी स्थान है हिंद्ध मुआ दा किहां जन्द है कि एह स्थान शिरी शंकाचारिया वलो स्थापि किता गया शिरी शंकाचारियां वलो औना दे चार मठ सान जिनना वीचो एक की ए जोशी मठ है आले दुआले पहाडिया नाल कि रिया एह स्थान एक वक्री की सम्दान जारा पेश करता है जोशी मठ वीच कई मंदर हान जोशी मठ तो अग्गे गोविंद काट हो दे पासे घ्राइब। अते चिंतावा पूल जान देहन हैमकुंट सहाइब दे परबंद कावलों कुरद्वारा विच रहास दा वदिया परबंद है लंगर हर वेले चाल दा रेंदा है इत्थी अगे यात्रा अगले दिन स्वेरे अरंब करनी पेंदी है यात्री गोविंद काटतों गोविंद ताम तक दा 13-14 किलोमीटर दा रस्ता पैदल तै कर दे हैं लेकिन गोविंद काटतों की ये गोविंद ताम तक जान लेए सानू पैदल रस्ता तै करना पेंदे हैं कोज लुक इह सफर कोडियां दे कर दे हैं पैदल चलन दा अपना वक्रा ही अनंद है सही गाल है उस जड़ा र कर दे है उस जर्द हुन दे हैं और बहुती वखरा हुन है सारा रास्ता चड़ाई वाला है उबढ़ खाब रस्ते उत्ते चाल दियां श्रीर कई वारी थक जान दे पर मन वीच उत्सा कायम रेंदा है रस्ते विच यातरी थोड़ी थोड़ी देर अराम करके फिर अगे दोश पैदा हुंद है हर्यावल ताजी हवा अते चश्मिया धा ठंडा पाणी चर्ने जुनु कहा दिन दे मैदानी इलाकियां दे यात्रियां लईता अन्मोल सुगात बाण जान दे हन और जान वाले यात्री एक दूसरे नुशुप विश्वा इच्छावा दई जान दे हन गर्मिया दे इना दिना विच पारी गिंती विच यात्री अते था था उते दुकाना किसे मेले दाद्रिश पेश कार दिया हन रस्ते विच एक वड़ा गैलीशियर ओंदा है रस्ते दे विच की ओंदा है गैलीशियर ओंदा है यात्री गैलीशियर पार कार दिया बर फिले पहाडा नू हिरानी ना देख देहान शाम नू यात्री ठक्क्योए पर खुश मान ना गोविन ताम पुझ जान देहान किते पुझ दे शाम दे समें गोविन ताम इह स्थान समुद्री तालतों एक हजार पांसो फुट उंच्चा है इत्थे मैदानी इलाके दियां सर्दिया वालियां ठंडी पेंदी मतलब कि ओथों दा जड़ा महोल हुंदे नो एने टाइम ठंड डाला ही हुंदे जिद्दा साथे ठंड ओदों हुंदी है न ओस गर्मिया दे टाइम वीच ओथों दी ठंड ओस तरिक्के दी हुंदी है एथे वी एक बहुत वटा गुर्द्वारा इत्थे यात्री दी रहे से लई थां कंबल लंगर अतिचा पाणिदा पर बंद है यात्री दे धिना विच इत्थे बड़ी चहल पहल रेंदी है सारे यात्री स्वेरे हैं कुंट सावड़े दर्शन दी तांग मन वीच राख के सोंदे हन अग्य देखो अगले दिन स्वेर देही हैं कुंट लई यात्रा अराम करनी पेंदी है कोई वी यात्री कोई वी यात्री हैं कुंट साइब रात नहीं रह सादा इसलई दर्शन करनो प्रांत वापिस गोविंद काथ ही पुझना पेंदा है गोविंद ताम तो गोविंद काथ या हैं कुंट साइब 6-7 तो गोविन ताम तो गोविन हैमकुंट साफ दी जड़ी दूरी हुन दी है उच्छ है तो सत किलोमीटर दी दूरी हुन दी है पर इह चड़ाई लगबग सिद्धी है इसलिए रास्तव देरे कठिन है पर रास्ते ते नजारे होर वी सुन्दर हन सारे पासे बरफ दे पहाड दिश दे हन, सूरस दिया किरना पैनाल, बरफ सोने वांग चमक दी है रस्ते विच था था उत्ते दुकाना हन, रहा विच्चों दो गलेशियर ओंदे हन एथे वी रहा विच की होंदे हैं दो गलेशियर होंदे हन गलेशियर पार कारदे हैं हेमकुण साव स्थित गुर्दार दर्शन होने शुरू हो जाने हन इस पदरे स्थान ते स्थित स्रोवर अतेनाल ही सुन्दर गुर्दारा एक अदुती नजारा पेश कार दे हन किन्य पहाडिया आनें दिया आसेपासे इसनान कार दे हन इसनान कर दे थकावत दूर हो जान्दी है यात्री गुर्द्वरा साब दे दशन करदे हन अते मत्था टेक दे हन अक्सिजन काट जान करण सरो सेवादर एथे यात्तिया नूरा ठहरन दी इजाजत नहीं दिन दे यात्री अपने मन वीच इना नजारे नू वसोंदे हन अते मुड एथे ओन दी लोचा लेगे वापस मुड जान दे हन हुंड रास्ता उत्राई वाला हुंदा है तिल्क जान दे डरों साबदानी राख दे यात्रा करनी पेंदी है शाम तक गोविन ताम तो गोविन काट वापस अते फिर अपने अपने करानू इस यात्रादा नजारा हर वेले यात्रियानू यात्रादे सुभामी दिना दी याद्द वोंदा रिंदा है इस तरह हैं कुंट दी यात्रा हर यात्री दी सुनेहरी याद्दा विच शामिल हो जान दी है आसी साड़ी हैं कुंट साहिब दी यात्रा जड़ी बहुत ही रोम अन्नू मोहलेंड वाला है आसी साड़ा सिक्स चैप्टर अजले